जय हिंद, Future Of India पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Radhe Developers इंडिया लिमिटेड को डिस्कस करने जा रहे हैं। Radhe Developers के नाम से यह स्पष्ट है कि कंपनी किसी डेवलपमेंट वाले प्रोजेक्ट पर काम करती है, किस चीज़ के डेवलपमेंट करते हैं, किस चीज़ के बिजनेस में कंपनी इंगेज है, इसके बारे में हम लोग विस्तार से समझेंगे। शुरुआत एकदम शुरू से करेंगे और हाई लेवल तक जाएंगे, यानी कि यह भी जानने का प्रयास करेंगे कि इसमें कोई नया व्यक्ति अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उसे इन्वेस्ट इन, उसे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, और किसी का यदि इस कंपनी में पहले से पैसा लगा हुआ है और चूंकि अभी शेयर का प्राइस देखेंगे तो धीरे धीरे अब डाउन जाने लगा है, तो इस वजह से क्या उन्हें इस स्टॉक इस कंपनी में यदि उनका स्टॉक है, शेयर ले रखे हैं, तो उन्हें बेच के निकल जाना चाहिए या यदि बने रहना चाहिए तो कब तक बने रहना चाहिए, यानी कि टोटल सवालों का जवाब आपको इस कंपनी के बारे में इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं शुरू से। देखिए, Radhe Developers का शेयर प्राइस अभी देखेंगे आज के दिन तीन रुपये दस पैसा पर इसने अपना क्लोजिंग दिया है। हालांकि आज के दिन देखेंगे तो तकरीबन इसमें डेढ़ परसेंट के आसपास आपको तेजी देखने को मिलेगी एक दिन में। अब देखिए, ये एक दिन की तेजी, इस पर मत जाइए। यहाँ पर देखेंगे पिछले एक सप्ताह में तो एक सप्ताह में तकरीबन दस परसेंट के आसपास ये स्टॉक टूट चुका है सिर्फ एक सप्ताह में। और यहीं पर यदि पिछले एक मंथ की बात करें तो एक मंथ में तकरीबन चालीस परसेंट के आसपास स्टॉक टूटा है। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है कि एक स्टॉक जो अच्छा खासा तेजी के साथ ऊपर जा रहा था उसमें पिछले एक मंथ में इतनी बड़ी गिरावट आ गई है। इस गिरावट के पीछे की वजह को भी समझेंगे। पिछले सिक्स मंथ में यह स्टॉक तकरीबन इकसठ बासठ परसेंट के आसपास आपको टूटते हुए नजर आएगा। तो जहां एक मंथ और पिछले सिक्स मंथ में इतना ज़्यादा ज़्यादा गिरावट देखने को मिला है, वैसे स्टॉक्स में क्या हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, या दूसरे शब्दों में कहें तो ये गिरावट कहीं ना कहीं एक प्रकार से अपॉर्चुनिटी भी बन गया है कि अब शेयर का प्राइस सस्ता हो गया, अब हमें इसमें पैसा लगा देना चाहिए। चलिए इसको डिटेल से समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर हम लोग Radhe Developers के सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से इसका एनालिसिस करते हैं और उसके बाद समझने का प्रयास करते हैं कि इसका शॉर्ट टर्म में कंपनी का जो शेयर प्राइस है ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, कहाँ तक जा सकता है। और उसके बाद फिर हम लोग इस कंपनी के काम और फंडामेंटल को डिस्कस करते हुए इस बात का अनुमान लगाएंगे कि इसमें अभी इन्वेस्टमेंट करना ठीक रहेगा कि नहीं। तो जब हम टेक्निकल एनालिसिस की बात करते हैं तो हमारा मतलब चार्ट होता है। यहाँ पर अभी हमने एक साल का चार्ट इस कंपनी का ओपन कर दिया है। यहाँ पर देखेंगे ये वाला जो इस कंपनी का एरिया है कि मेजर सपोर्ट का काम कर रहा था, ये आठ रुपये के आसपास का लेवल है। यानी कि जब आठ रुपये के आसपास तक इस कंपनी का शेयर प्राइस था तो यहाँ से देखेंगे यहाँ तक इसने काफ़ी टाइम बिताया, अक्टूबर दो हज़ार बाईस से लेकर अप्रैल दो हज़ार तेईस तक। लेकिन यहाँ पर अप्रैल दो हज़ार तेईस में यहाँ पर ऐसा क्या हुआ कि इस कंपनी का शेयर प्राइस यहाँ से सपोर्ट को तोड़ते हुए एकदम आ गया दो रुपये के आसपास तक, देख सकते हैं। पहले भी दो दो बार ब्रेक करके प्राइस नीचे आया है, लेकिन इतना नीचे नहीं आया था शॉर्ट टर्म की बात करें तो। अब यहाँ पे ये ब्रेक करके इतना नीचे शेयर प्राइस क्यों आया, इतना ज़्यादा इसमें गिरावट क्यों हुआ, इसको हम लोग जब फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे तब समझेंगे। लेकिन अभी समझिए कि इसमें आगे क्या हो सकता है। मुझे अनुमान है कि ये प्राइस जल्द ही दो रुपये के आसपास आपको आते हुए दिखेगा ही दिखेगा, भले शॉर्ट टर्म आपको कितना भी तेजी दिख जाए। और दो रुपये के आसपास आने के बाद यहाँ से रिट्रेसमेंट मारकर प्राइस फिर ऊपर की तरफ उठेगा, तो फिर आपको ईजिली छः रुपये और फिर आठ रुपये तक आपको जाते हुए दिख सकता है। तो अभी आपको क्या करना है, अभी आपको इंतजार करना है प्राइस को दो रुपये के लेवल तक आने के बाद। दो रुपये के लेवल के पास जब प्राइस आ जाएगा वहाँ पर हम लोग इसका एक्टिविटी देखेंगे कि प्राइस दो रुपये को ब्रेक करके नीचे तो नहीं जा रहा है, रिट्रेसमेंट मार्क कर थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ जाने लगेगा, हम तुरंत इसमें एंट्री ले लेंगे। ये अभी तक का प्लान है, जब प्राइस दो रुपये के लेवल पर आ जाए तब, लेकिन दो रुपये के आने के पहले हमें इसमें अभी एंट्री नहीं करनी है, दो रुपये तक आने के बाद ही एंट्री करनी है। और यदि प्राइस दो रुपये से नीचे जाने लगता है तो जिन लोगों का इसमें पहले से इन्वेस्टमेंट है वो बेच के निकल जाएगा, क्योंकि फिर प्राइस आपको इस लेवल के आसपास तक आ जाएगा, तो यहाँ पर काफ़ी नीचे आ जाएगा तो और ज़्यादा आपको लॉस हो जाएंगे। अब देखिए इस कंपनी का हम लोग जल्दी से काम और फिर फंडामेंटल की बात कर लेते हैं कि कंपनी काम क्या करती है। जैसे नाम से स्पष्ट है कि Radhe Developers, यानी कि कंपनी डेवलपमेंट का काम करती है। ये बेसिकली एक रियल एस्टेट की कंपनी है। रियल एस्टेट में बहुत सारा काम आ जाता है, जैसे कमर्शियल और इंफ्रास्ट्रक्चर, रेसिडेंशियल बिल्डिंग बनाने से लेकर रियल एस्टेट डेवलपमेंट तक का ये कंपनी काम करती है। फंडामेंटल की बात करें तो देखिए तकरीबन डेढ़ सौ करोड़ के आसपास की कंपनी, यानी कि सौ करोड़ से ऊपर की कंपनी है, तो ये वैल्यूएशन वाइज कंपनी ठीक है। और देखिए अभी स्टॉक का जो शेयर प्राइस है इसके बुक वैल्यू से ऊपर और बुक वैल्यू भी माइनस में नहीं, ये काफ़ी बढ़िया बात है। यहाँ पर देखेंगे आर ओ सी और आर ओ ई तो क्या साठ परसेंट के आसपास है दोस्तों आर ओ ई, यानी कि तगड़ा रिटर्न बना कर दिया इस स्टॉक ने। लेकिन चूंकि अभी प्राइस नीचे जाने लगा है तो आने वाले समय में ये आर ओ ई और आर ओ सी दोनों आपको कम होते हुए दिखेंगे, इसीलिए जब तक प्राइस दो रुपये के लेवल तक नहीं आता है आपको इसमें छेड़छाड़ नहीं करनी है। क्वार्टरली रिजल्ट अभी कंपनी के नहीं आए हैं। क्वार्टरली रिजल्ट आने के बाद क्या होगा कि इसमें तेजी बनते हुए दिखेगी। पिछले दिसंबर क्वार्टर में देखेंगे तो थोड़ा बहुत इसमें गिरावट देखने को मिला है सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट से, इसलिए क्वार्टर फोर का रिजल्ट काफ़ी मायने रखता है। और यहाँ पर एक चीज़ देखेंगे तो इस कंपनी के जो मैंने बताया कि अभी इस जब चार्ट पर हम लोग बात कर रहे थे कि इसमें कितना गिरावट देखने को क्यों, क्यों मिला है, तो यहाँ पर देखिए कंपनी का डेप्ट है, देखेंगे ये कंपनी के डेप्ट में आप सोलह करोड़ के आसपास डेप्ट आपको अचानक से बढ़ते हुए दिखेगा, जो कि पहले दस करोड़ के आसपास था। और जो रिजर्व पैसा था उनतीस करोड़ के आसपास, तो कम होकर छः करोड़ के आसपास रह गया रिजर्व पैसा, यानी कि कंपनी का जो डेप्ट है वो बढ़ रहा है और जो रिजर्व है वो रिजर्व कम हो रहा है। इसी वजह से अचानक वहाँ पे अप्रैल के बाद से इसके शेयर प्राइस में गिरावट देखने को मिला है। अब आपको क्वार्टर फोर का इंतजार करना होगा, क्वार्टर फोर का नंबर अच्छा आता है तब शेयर प्राइस में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, वरना फिर आप दो रुपये के लेवल तक आने का इंतजार कीजिए। उम्मीद करता हूँ Radhe Developers के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई अच्छे से समझ पा रहे होंगे। मन में कोई भी सवाल होगा तो comment में जरूर पूछिएगा। व्यक्तिगत रूप से मुझसे जुड़कर बातें करने के लिए मुझको Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।